बिखना हर्ता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा बाबा बाबा आपको मोरेश्वर जाना है मैं लेकर जाओंगो बाबा आपको मेरे गड़ पति बपा आ रहे है आज मोरेश्वर नहीं जा पाओगे मोरेश्वर क्योंकि पुल्टूट गया है पुल तूट गया? कोई मार्ग नहीं है? हाँ, हमने अपनी आखों से देखा है आज तो कोई वहाँ जाई नहीं सकता और कोई मार्ग नहीं इतनी दूर से दर्शन कैसे होंगे? अब तो पुल भी तूट गया है मैंने सुना है, एक और मार्ग है पहाडी पर चड़कर, काफी पथ्रीला और कठिन है किन्तु मेरे जैसे बीमार के लिए तो बड़ा मुश्किल है कि पहारी मारत से भी जाने की कोई आवश्यक्ता नहीं मैं सोहम जाओंगा गडपती बप्पा को अपने साथ ही लेकर आओंगा ऐसी बाते करो मोर्या काका तुम लाओगे बप्पा को विक्षिप्त ताकी भी कोई सीमा होती है मोर्या ढोंगी अब तो अपना ढोंग बंद करो अपनी चलता में यह सब क्या हो रहा है भक्त हो ना तो क्यू नहीं विश्वास बपा पर वह अपने भक्तों को कभी कष्ट नहीं देना चाहते बपा क्या चाहते हैं तुम्हें कैसे पता उन्होंने को में दर्शन दिये क्या हाँ बपा ने स्वयम दर्शन दिये है प्रभु ने कहा है कि वो अपने दिव्य दर्शन देने यहीं इसी इस्थान पर आएंगे वो हमें जाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है वाले अवस्था से यही कता सुन रहा है मोरिया आज तक तो दर्शन मिलें जो आज तक नहीं हुआ वो आज होगा मुझे बपा के वचन पर पूर्ण विश्वास है जूटकी भी एक सीमा होती है फिर से एक नवी डोंग पिरने कलाके की ठंड में हमें बर्त ख़ला रखा हुआ है बाबा मैं अपने मित्रों से बपा के भक्त बंधूँ से जूट क्यों कहूंगा मोर्या हटो संभाले पिता जी स्वामी क्या कह रहे है बाबा गड़पती बपा भला या कैसे आएंगे क्यों सब क्यों पास के पात्र बंध रहें चले घर चली चली स्वामी तुमको भी मुझ पर विश्वास नहीं यह सभी तो बपा की लीला से अंजान है हुआ हु के गड़पती बपा नेकल रात तरी मैं मुझे सौयं स्वापन में आकर कहा कि वह मुझे करहा नदी में मिलेंगे और यह प्रमाडित हो गया है कोई मोरिश्वर नहीं जा पा रहा ना क्योंकि मेरे गड़पती बपप स्वोयम यहां रहे हैं हमारे चिंचवाड में इस भक्त की प्रार्थना सुनली प्रभु ने मैं उनसे मिलने नहीं जा सकता तो वे मुझसे भीट करने स्वयम आ बचन दिया है उन्होंने तुम मुझे ढोंगी समझो या विक्षिप्त मेरा विश्वास करो या नहीं मुझे अपने गड़पती भपा पर पूर्ण विश्वास है बस बहुत हुआ मोर्या तुम हस्वस्त हो जाओ विश्राम करो बपा के बिना विश्राम कैसा आज ये प्रम नदी के किनारे नदी में डुक्की के बाद बपा मेरे साथ आएंगे यदि ऐसा नहीं हुआ तो मैं सब के सामने मान लूँगा कि मैं संसार का सबसे बड़ा ढौंगी हूँ चले बाबा मैं हूँ आपके साथ चलो इतना कह रहे हैं तो हम लोग चल कर देख लेते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा जूप क्या है और सत्त क्या है आज प्रमान देखी लेते हैं इसका अनोठी विडम बना है एक समर्पित भक्त से उसकी भक्ती का प्रमान चाहिए था सबको जिसे कोई भक्त ही न माने क्या लाब है सी भक्ती का एक भक्त के लिए उसकी भगवान का साक्षात कार ही उसकी भक्ती का सबसे बड़ा फल है इसलिए भक्त मोरिया के लिए तो वो दिन अती विशेश था और संपूर्ण संसार उसका साक्षी बनने वाला था बाबा, जल बहुत थंडा है, हिम जैसा है अभी भी समय है मोरिया, अपना धोंग त्याग दो अपने धंडे जलने उतर कर अपने अवरत सहीर को क्यो कस्त पहुचा रहे हो अड़ी इतना समय नहीं है हमारे पास हमें प्रभू के दर्शन करने मोरेश्वर भी जाना है आप! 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 नहीं, स्वामी, स्वामी, रुँचाये! स्वामी, मत्रीके, स्वामी! स्वामी! जेगल पत्ती, बाप्पा. बापा. स्वाबी. जेगल पत्ती, बाप्पा. सुहाल नहीं. बापा. सुनो, गनेशा, हम भक्त तेरे. सुनो, गनेशा, हम भक्त तेरे. प्रभु तेरी महिमागाए. प्रभु तेरी महिमागाए. बापा तेरा ही गुनगाए. बापा तेरा ही गुनगाए. कल कल में तुम नदी नदी नान करने जाना वहां तुम मुझे पाओगे तुम्हें वो भविय दर्श दर्श प्राप्त होंगे जिनकी प्रतीक्षा तुम सम्पूल जीवन करते रहे हो और कल तुम्हारा नाम मेरे नाम से भी जुड़ जाएगा करते conversation करते पत्पाओप हुआ है तुमारे गड़पती बप्पा बताओ बताओ मोरिया अशो आनन्द बनाओ क्योंकि मेरी अगली डुपकी के बाद मेरे तुमारे अब अब बताओ मेरे साथ ही आने वाले हैं मैं तो कहता हूँ मोरिया हट त्याग दो अपने आयू को विचार को और इस थंडे जल्में और संकाट बोल मतलो गड़पती बपाँ कारी कि कि रमपती पाँ कि रमपती नख विचर को दो खाली डिस थे के तो भातू गॉचार क्षा बोलों कर दो देख लो नारियल लेके निकला है मोरिया जी अब बहुत हुआ तुम्हारा ढोंग मोरिया अब हम जा रहे हैं हाँ भाई इस खंड में प्रांट राक्ते देखने नहीं आया हम चलो फाँ चलो पर फाँ चलो पर चलो रुकशो पर नहीं तो कम से गव अपने बगवान पर तो विश्वास रखो मुझे एक और प्रयास करने दो उसके बाद में तुम सब के उपास असकर सहलूँगा कोई विश्वास करें ना करें मुझे तो पूर्ण विश्वास है और मैं तब तक नदी में डुक की लगाता रहूंगा जब तक आपका कहां सत्य नहीं हो जाता आप आ नहीं जाते प्रभू अपने वचन का मान रखना बप्पा गणपती बप्पा की जाए आप आएंगे प्रभू आप अश्याएंगे तेरे सारी अच्छी लगाए बहुत समय हो गया यह से तो मोरिया का भी तरी कैसे है इंकुछ हो तो नहीं गया मोरिया को कि अगर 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 कि अगर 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 को अगर में तुम नदी में स्नान करने जाना वहां तुम मुझे पाओगे कि अगर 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 अग प्रभू गडपती वप्पा आपने अपना वचन फोन किया प्रभू आला रे आला वप्पा आला कर देखो मोरिया ढूबा नहीं उपर आ रहा है अरे यह तो चमतकार है चमतकार है यह बपाब आलाहर रागर प्रपा साथ का आलाहर रहा है ay ईंडरांनो प्रदी प्रदी आनन भाइंडग है तो हम भी तमपर उसी दिन विश्वास करेंगे जिज दिन गनपती बपा भव्याद अर्शन देने आएंगे तुमें गनपती बपा आप आप आगे जिसे पूर विश्वासता कि आप आएंगे कि देखा मैंने कहा था ना मेरे बपा आएंगे देखो आगे वो मेरे गड़पती बपा मेरे गड़पती बपा सुनो गनेशा हम भक्त तेरे सुनो गनेशा हम भक्त तेरे प्रभु तेरे गड़पती बपा इस प्रकार मोरिया की भक्ति के कारण उसका नाम स्वयं मेरे नाम से जुड़ गया फिर मोरिया जी के पुत्र चिंता मणी ने ग्रामीडों के साथ मिलकर वहाँ एक भव्य मंदर का निर्मान किया जहां मोरिया ने मेरी प्रतिमा स्थापित की उस दिन मेरे दर्शन प्राक्त कर और मेरी प्रतिमा स्थापित कर भक्त मोर्या अश्ट सिद्धी के स्वामी बने दूर दूर से भक्त अपनी समस्याओं के निवारण के लिए उनके पास आने लगे और वो सभी के संकट दूर करने लगे गणपति बपा गणपति बपा इसके बाद भी अनेको वर्षों तक भक्त मोर्या मेरी भक्ती और जन सेवा करते रहे शीग्र बड़े-बड़े महात्मा उनसे भेंट करने आने लगे समर्थ रामदास और संत तुका रामभी भक्त मोर्या द्वारा स्थापित उनके गणपति बपा की प्रतिमा के दर्शन करने आए अहिए रखुवीर सामार्थ जाय रखुवीर सामार्थ भी इअ संत्य तुका राम जी भक्त शुरू मड़ी समर्थ रामदास जी आपका स्वागत है प्रणाम भक्त मोरिया जी आप दोनों महान भक्तों को देख मेरा हिर्दे गद गद हो गया है आए हम तो गनपति पप्पा के दर्शन करने को तत पर है जो सुवयम आपके यहां विरजमान गनपति हमानपति हमा है प्रियाँ आप प्रियमदिन हवाँ महे निधीनांप वादिधिन्सक्षाण करने को देव जै मंगल मूर्ती, होश्री मंगल मूर्ती, तर्शन मात्रे मान खामा नापूर्ती देव जै मंगल मूर्ती देव जै मंगल मूर्ती, होश्री मंगल मूर्ती, तर्शन मात्रे मान खामा नापूर्ती और तब मोर्या जी के नाम के समान, महान भक्त समर्थ रामदास चरित, अद्बुत आरती सुख करता दुख हरता भी मुझसे जुड़ गई और युग युगानतर तक, जो भी इस आरती को गाएगा, उसकी प्रार्थना मुझे तक अवश्य पहुँचेगी इश्वर के प्रती अटूट विश्वास और सची श्रद्धा हो, तो इश्वर भी भक्त और भगवान के बीच का भेद मिटाकर उसे एकाकार कर लेते हैं आज महान संत महातमाओ की पस्थिती में मैं कुछ कहना चाहता हूँ उस दिन मोरिया जी ने कुछ ऐसा कहा, जिससे सुनकर समस्त चिंचवार स्थब्ध रह गया झाहता हो